नमस्कार दोस्तों मैं बिनोत गुपता और आप देख रहे हैं आपके चैनल जीवन ग्यानवानी को तो दोस्तों काली का माता मंदिर अमरसर भाग दो में हम देखे थे कि हम काली का दरवार पहुँच चुके हैं दोस्तों कालिका मंदी रमर सरकात तीन भागों में वीडियो बना हुआ है आप ये तीसरा भाग देख रहे हैं अगर एक और दो भाग नहीं देखे हैं तो आप इस चैनल के लोगों पे क्लिक करके हमारे चैनल पे आप जा सकते हैं और वहाँ पे यात्राय और धर मस्तल में आप दोनों भाग देख सकते हैं तो चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं दोस्तों अब तक आप लाइक नहीं किये तो लाइक कर दीजिए और चैनल पे नहीं हैं तो सस्क्राइब भी कर दीजिए और साथ मैं ये नोटिफिकेशन वेल को दबाना न भूलें ताकि मैं जब भी नई वीडियो डालूं तो आप तक पहुँचे तो चलते हैं दोस्तो आगे बढ़ते हैं तो दोस्तो काली का माता मंदिर बारा बज़े से एक बज़े तक बंद रहती है तो दोस्तो हम सवा बारा बज़े पहुँचे हैं और काली का मंदिर बंद है तो दोस्तो देखिए ये सारे जितने भी यातरी गने माता के दर्शन करना चाहते हैं सभी इंतेजार कर रहे हैं तो दोस्तो हम इंतेजार नहीं करेंगे दोस्तों माता के दर्वार खुलने का इंतिजार करने से तो अच्छा है क्यों नहीं यहां की सुन्दर्टा और मंदीर की कलाकिर्टियों को बारीकी से देख लिया जाए और समझ लिया जाए तो चलते हैं दोस्तों तो शुरू करते हैं माता जी के सवारी सेर से देखिए यहां पर एक सेर बना हुआ है माता जी के ठीक दर्वार के सामने सेर बना हुआ है यह उपर देखिए जो मंदीर के गुबज कहते हैं जिसको छत्री कहते हैं छत्री टाइप की बनी रहती है उसके अंदर देखिए आप कितनी बड़िया से देवी देवताओं का चित्र बना हुआ है नो मताओं का यहां चित्र बना हुआ है कितना खुपसूरती से कलाकिरती की गई है हो सकता है कि हमारे केमरे में ऐसा कलाकिरती है धंग से नहीं कैद हो तो दोस्तों मैं अभी मोबाइल से ही इडिट करता हूँ और वीडियो बनाता हूँ तो दोस्तों इसलिए हो सकता है कि अच्छी तरह से कैद नहीं हो पा रहा हो तो दोस्तो ऐसी प्यार आप लोगों का बना रहा तो सस्क्राइबर भी पूरे हो जाएंगे और कुछ अर्णिंग भी होने लगेगी और केमरा भी आ जाएगा तो अच्छे अच्छे वीडियो भी बनाते रहेंगे तो दोस्तो ऐसे ही बने रहे हैं हमारे साथ अगर चैनल पर नए हैं तो सस्क्राइब करना न भूलें और दोस्तो कमेंट और लाइक तो बनती बनती है आप लोगों का इसी से उत्सा बढ़ती है हमारे की और अच्छे से वीडियो बनाए인 तो लाइक और कमेंट आवास से करें तो चलते हैं दोस्तो आगे बढ़ते हैं दोस्तो मंदिर के बाहे साइड में हवा नवेहरा होती है महाँ चलते हैं और माता जी का पूरा मंदिर का वहाँ सिलूख दिखाते हैं आपको और ऑगे चलते हैं दोस्तों देखिए यहां से कितना अच्छा लुख दिख रहे है नीचे का और कितना खड़ी है सिट्टी अब देख सकते हैं यहां से आपको साफ साफ नजर आएगा चदरो के आप आप से आप देखे कितनी खड़ी है और चड़ाई कितनी है और दोस्तों आगे चलते हैं और आगे हम आपको बता देते हैं यहाँ पे यग्य विग्र होता है देख सकते हैं आप जालिय जालिय लगी हुई है तो दोस्तों जालिय के अंदर से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हवन विग्र होती है और चारों तरफ से जालिय लगी हुई है जंगली जानवरों से बचाओ के लिए तो दोस्तों काली का माता का जैकारा लगने लगा दर्बार खुल गया है चलते हैं माता जी कर दर्शन करते हैं दोस्तों ये है काली का मंदिर की छबी जो पिंडी रूप में अस्थापी थे माता काली का से यही प्रफ न करना चाहूंगा कि जितने भी सब्सक्राइबर है उनकी और हमारे देखने वाले जितने भी विवर हैं उनकी मनो कामना पूर्ण करें इसी के साथ दोस्तों मिलते हैं कोई और धर मस्तल पे हैं तो चलते हैं दोस्तों जैमा काली क्योंत आरिएश करें मुदं क्योंतो आज केल है क्योंत क्योंत झाल झाल